Hello friends, welcome back my channel. Friends, मैं सीमा मिश्रा आप सबके लिए लेकर के आई हूँ आज मटर की रेसिपी बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होने वाली है। तो फ्रेंड्स, एक ही सब्जी में आपको मटर का, निमोना का, कोफ्ते का सबका टेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पे हमने ले लिया एक कटोरी मटर, हरा मटर है ये। एक कटोरी मटर हमने ले लिया है। हम इसमें डालेंगे छः से सात कलियाँ लहसुन की और इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्ची। फ्रेंड्स, इसमें हम डाल देंगे लगभग एक इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा, उसको हम डाल देंगे। हरी मिर्ची आप अपना जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पे हमने डाल दिया जीरा, साबुत जीरा डाला है हमने। और इन सबको हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। हमें दरदरा सा इसका पेस्ट बनाना फ्रेंड्स, तो देखिए दरदरा सा ही बनाना है, हमें बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। तो देखिए हमने यहाँ पे दरदरा सा इसका पेस्ट बना लिया है, हम आपको दिखा रहे हैं। कुछ मटर इसमें साबुत भी लग रहे हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर, हमने यहाँ पे ले लिया मीडियम साइज़, उसको हम डाल करके इसका अच्छे से हम पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी ये रेसिपी है, मटर की रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी बनकर के तैयार होने वाली है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक प्याज हमने ले लिया है और इसमें भी हम डाल देंगे, प्याज में डालेंगे हम हरी मिर्ची, दो हरी मिर्ची हमने डाल दिया है, एक टुकड़ा अदरक डाल दिया है, लहसुन की कलियाँ भी हमने डाल दिया है और यहाँ पे हमने डाल दिया है एक हरी मिर्ची और डाल दिया है। तीखा जितना भी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पे हमने डाल दिया थोड़ा सा पानी, दो से तीन चम्मच के लगभग हमने पानी डाल दिया और अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है। तो देखिए हमारा टमाटर का पेस्ट भी बन गया है, प्याज का भी बन गया है और हमने देखिए मटर का भी पेस्ट बना लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेंड्स आलू। तो ये देखिए एक आलू हमने इसको धुल करके, छील करके धुल लिया अच्छे से और इसको हम बारीक वाले से कद्दूकस कर लेंगे। मोटा वाला लच्छा हमें नहीं करना है, बारीक वाले से हम कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने बारीक वाले से कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन। फ्रेंड्स, आज की जो हमारी रेसिपी है ना, इसमें आपको मटर के निमोने का भी टेस्ट मिलेगा, मटर के कोफ्ते का भी टेस्ट मिलेगा, मटर की करी का भी टेस्ट मिलेगा और आलू और मटर की सब्जी का भी टेस्ट मिलेगा। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हमने देखिए धनिया डाल दिया है, हल्दी पाउडर भी आधा चम्मच हमने डाल दिया है, धनिया पाउडर हमने एक चम्मच डाला है। बहुत ही चटपटा सा बन करके तैयार हो गया आज की हमारी जो डिनर की रेसिपी है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे कस्तूरी मेथी और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमें इसमें आलू का पानी अच्छे से निचोड़ करके ही लेना है और नमक अभी नहीं डालना है, नमक हमें बिल्कुल नहीं डालना है अभी।
तो देखिए अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक फ्रेंड्स जब आपको बनाना हो तभी डालिए। तो हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए पहले से ही। तो अब हम इसमें नमक इसीलिए डाल दे रहे हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच के लगभग। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से आप ले सकते हैं और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और गैस पे हमने कढ़ाई पहले से ही रख दिया था। और ये है फ्रेंड्स हमारा जो मटर वाला पेस्ट आलू मटर का, इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया। हरी धनिया हम पहले डालना भूल गए थे तो उसको हम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है हरी धनिया को। फ्रेंड्स तेल भी हमारा गर्म हो चुका है लगभग। तो अब हमें क्या करना है, छोटा छोटा सा देखिए हम इसके छोटे छोटे पेड़े की शेप में बनाएंगे। आप जो भी शेप देना चाहें, कोफ्ते का शेप गोल देना चाहें या जो भी आप देना चाहें शेप दे सकते हैं। हम यहाँ पे देखिए छोटे छोटे पेड़े के जैसे ही बनाएंगे। देखिए कितनी टेस्टी हमारी ये जो है कोफ्ते बन करके। तो फ्रेंड्स हम इसमें डाल देंगे। और देखिए यहाँ पे हमने ज़्यादा तेल नहीं लिया है, हमें इसको डीप फ्राई नहीं करना है। तो देखिए हम इसको ऐसे ही उलटते पलटते अच्छे से सेंक लेंगे। मुश्किल से दो से तीन चम्मच ही हमने तेल यहाँ पे लिया था और इसी में हम और भी डाल देंगे। सारे डाल करके ऐसे ही उलट पलट करके ही हम सेंक लेंगे। तो देखिए हमारे पक चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। फ्रेंड्स आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, नाश्ता में ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है ये। कम से कम तेल का बन करके तैयार होगा और खाने में तो बहुत ही अच्छा टेस्ट लगेगा। आप इसको चटनी के साथ, चाय के साथ, जिसके साथ खाना पसंद करें उसके साथ आप खा सकते हैं। तो देखिए हमने फिर से डाल दिया कढ़ाई में दो चम्मच तेल और अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स जीरा। हमने डाल दिया, जीरा हमारा चटक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच मेथी दाना। जब हमारी मेथी भी थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे हमने एक प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था, उसको हम डाल देंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है हमारा ये नाश्ता। चाय के साथ, चटनी के साथ, जिसके साथ खाना चाहें खा सकते हैं। और हमारा प्याज भी देखिए लगभग ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट बना करके रखा था, उसको हम डाल देंगे और उसको भी हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से।
तो दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो हमने देखिए धनिया पाउडर डाल दिया है एक चम्मच, हल्दी पाउडर डाल दिया है आधा चम्मच और यहाँ पे हम डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच हमने डाल दिया है। एक चम्मच के लगभग हमने डाल दिया है सब्जी मसाला और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों को। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और लगभग दो मिनट तक, दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे जो हम दो टमाटर का पेस्ट बना करके रखे थे उसको हम डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से मसालों के साथ भून लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको भी थोड़ा सा भून लिया है। दो से तीन मिनट, पाँच पाँच मिनट तक हमने लगभग इसको भून लिया। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। एक कटोरी हमने पानी अभी डाल दिया है। आप जितना ग्रेवी गाढ़ी रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। हम इसमें पानी और डालेंगे अभी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एक कटोरी पानी और डाल दिया है और इसको हम अच्छे से उबलने देंगे। यहाँ पे हमने डाल दिया नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, जितना भी कम ज़्यादा आप खाते हैं उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे नमक डाल दिया है और इसको हम अच्छे से उबलने देंगे। तो जब ये हमारी ग्रेवी अच्छे से उबलने लगेगी, यहाँ पे हम डाल देंगे हींग। हींग ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। देखिए हमारी ग्रेवी अच्छे से उबल रही है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हम मटर के अपने पकौड़े बना करके रखे हैं उसको हम डाल देंगे और इसको डाल करके लगभग पाँच मिनट तक हम इसको अच्छे से पका लेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। फ्रेंड्स, ये आपको बहुत ही झटपट से बन भी जाती है और एकदम अलग सा टेस्ट मिलेगा आपको। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये लगभग ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है और अब हम देखिए, देखने से ही लग रहा है कि हमारे अच्छे से ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और यहाँ पे हम डाल देंगे एक चम्मच देसी घी। फ्रेंड्स, आप मटर की सब्ज़ी बनाइए या निमोना बनाइए या कोफ्ते बनाइए, उसमें ऊपर से आप एक चम्मच देसी घी डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो हमने यहाँ पे देखिए एक चम्मच देसी घी डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम हम गैस बंद कर देंगे। गैस बंद कर दिया हमने यहाँ पे। अब हम इसमें डाल देंगे हरी धनिया। देखिए यहाँ पे हमने हरी धनिया डाल दिया है और अब हम इसको एक प्लेट में सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होती है, सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम निकाल रहे हैं, देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। कोफ्ता कहिए, करी कहिए या आलू मटर की सब्ज़ी कहिए, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हुई थी, सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो आप भी बनाइएगा और कमेंट करिएगा कि आपके यहाँ सबको पसंद आई कि नहीं पसंद आई। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। इसको आप रोटी के साथ, चावल के साथ, नान के साथ या पराठे के साथ बहुत ही मज़े से खाइए, सबको बहुत पसंद आने वाली है आज की हमारी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल के लिए न्यू होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपसे फिर मिलेंगे अपने न्यू वीडियो पे। तो देखिए कितना टेस्टी लग रही है। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो पे न्यू रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.